Hello to all, welcome back. तो आज का जो आपका टॉपिक है हमारे टॉपिक स्टडी में, वो आपका क्या हो जाएगा, difference between limit state method and working state method. ठीक है, ये बहुत बच्चों को मैंने देखा है कि RCC सब्जेक्ट में जब वो ये पढ़ते हैं तो इसको एक रट्टा सा मार लेते हैं, ठीक है, उसको समझते नहीं है कि limit state method क्या होता है और working stress method आपका क्या होता है। तो आज इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिए, ठीक है, और आप एंड ऑफ the day देखना, इस वीडियो को देखने के बाद आपको हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि आपका जो limit state method है वो क्या होता है और working stress method जो है वो आपका क्या होता है। ठीक है, बिल्कुल कंसेप्चुअल हम पढ़ेंगे इसको। ठीक है, और गाइस आप अगर वीडियो लाइक करते हो, आपको अच्छी लग रही है वीडियो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, ताकि जो आपकी लेटेस्ट वीडियोज़ हैं वो सब आपको रेगुलर वे में मिलती रहें। ठीक है, तो शुरू करते हैं आप क्या, पहले तो देखिए, अब सबसे पहली चीज़ इसके अंदर आपकी क्या आएगी, ये जो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है, ठीक है, इसको समझना ज़रूरी है। ठीक है, ये हमारे बेशक हमारा सोम का पार्ट है, पर यहाँ पे देखो इसको समझोगे तो बिल्कुल हमें आगे समझने में इसको फ़ायदा हो जाएगा। आपके limit state में क्या डिफरेंस है और वर्किंग स्ट्रेस में क्या है, तो उसको फटाफट समझते हैं क्या है। ठीक है, ये आपके वाई एक्सिस में क्या ले लिया स्ट्रेस की वैल्यू, और आपके एक्स एक्सिस में क्या ले ली स्ट्रेन की वैल्यू। ठीक है, तो देखो आप कैसा है, जैसे जैसे आपका स्ट्रेन बढ़ रहा है वैसे वैसे आपका क्या हो रहा है, स्ट्रेस भी इंक्रीज हो रहा है। तो ये लिमिट्स आपने पढ़ी भी होंगी, जैसे ज़ीरो से ए तक, यहाँ तक जो आपकी लिमिट होती है ये कौन सी होती है, प्रोपोर्शनल लिमिट। इसका मतलब क्या होता है, स्ट्रेस जो है is directly proportional to strain है। ठीक है, ये चीज़ थी। वैसे ही ए से बी तक जो आपकी लिमिट होती है वो क्या रहती है आपकी इलास्टिक लिमिट। ठीक है, अब प्रोपोर्शनल लिमिट जो होती है ओ से लेके ए तक जो लिमिट होती है आपकी, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक जो लिमिट है, इसमें क्या होता है कि आप जब अपने स्पेसिमेन को खींच रहे हो, ठीक है, ये आपकी एक माइल्ड स्टील ले लो, इसके ऊपर आपने कोई टेंसाइल फोर्स लगाई हुई है, ठीक है, तो ये क्या होगा, ये खिंचता हुआ चला जाएगा। और ओ से ए तक जो पार्ट होता है वो क्या होता है कि अगर इस लिमिट तक अगर आप स्ट्रेस लगा रहे हो और अगर आप छोड़ो और मटेरियल क्या हो अपनी ओरिजिनल पोजीशन फिर से गेन कर ले या अपनी ओरिजिनल शेप फिर से गेन कर ले, वो क्या हो जाती है प्रोपोर्शनल लिमिट। और वैसे ही ए से बी तक क्या है आपकी इलास्टिक लिमिट, यहाँ तक भी जो शेप है वो फिर से रीगेन हो जाती है। पर जैसे ही आप बी पॉइंट पे पहुँचोगे, ठीक है, वो हो जाता है अपर यील्ड पॉइंट और सी पॉइंट हो जाता है आपका लोअर यील्ड पॉइंट। ठीक है, यहाँ पे जब आपका मटेरियल पहुँचता है, अगर इस वैल्यू तक अगर आप पहुँचा दोगे अपने मटेरियल को, तो उसकी जो प्लास्टिक, ठीक है, उसकी जो प्लास्टिक स्टेज होती है वो शुरू हो जाएगी। मतलब इस लिमिट पे आपका जो मटेरियल है अगर पहुँच गया तो फिर से वो अपनी ओरिजिनल जो शेप है वो रीगेन नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो ये वाले जो पॉइंट हो गए इन्हीं पे आप कंसीडर कर लो आपका हम यील्ड स्ट्रेस जो है, जो मटेरियल आपका ले सकता है उसको हम यहाँ पे बोल देंगे यील्ड स्ट्रेस। ठीक है, इस पॉइंट तक सपोज वो आपका जो है पहुँच गया है मटेरियल और हमने उसको नाम दे दिया आपका यील्ड स्ट्रेस, ठीक है, ये कोई पॉइंट है। वैसे ही जब आप और स्ट्रेन बढ़ाओगे तो मटेरियल आपका और ऊपर की तरफ जाएगा, उतना ज़्यादा स्ट्रेस उसके ऊपर वैल्यू आएगी और एक पर्टिकुलर पॉइंट पे वो पहुंचेगा, जैसे कि ये डी पॉइंट हो गया जहाँ पे वो मैक्सिमम स्ट्रेस ले सकता है। इस पॉइंट के बाद जो आपका मटेरियल है वो ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेगा, ठीक है। देखो इस पॉइंट के बाद आपका स्ट्रेस की वैल्यू क्या होती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है, ठीक है। तो इस पॉइंट को बोलते हैं अल्टीमेट स्ट्रेंथ या अल्टीमेट स्ट्रेस या मैक्सिमम स्ट्रेस। इससे ज़्यादा स्ट्रेस नहीं ले सकता आपका मटेरियल। इसके बाद क्या होगा, आपका मटेरियल फेल करना शुरू कर जाएगा और एट द लास्ट एक पॉइंट वो ऐसा पहुंचेगा, ये जो आपका एफ पॉइंट है वो एक ऐसे पॉइंट पे पहुंचेगा जहाँ पे वो फेल कर जाएगा, ठीक है। तो एक समराइज कर लो इसको छोटा सा कि ये वाला जो पॉइंट है ये कौन सा हो जाएगा आपका यील्ड स्ट्रेस का पॉइंट, ठीक है। मतलब मटेरियल यहाँ तक अगर है तो ठीक है, यहाँ तक क्या है कि वो आपकी प्लास्टिक स्टेज जो है वो शुरू हो जाएगी, ठीक है। मतलब मटेरियल की अगर आप, आप स्ट्रेस फिर से अनलोड करोगे तो वो ओरिजिनल शेप जो है वो रीगेन नहीं करेगा, ठीक है। जब आप इस पॉइंट से फर्दर आगे मूव करते हो तो आप पहुंच जाओगे आपके अल्टीमेट स्ट्रेस तक, ठीक है। अल्टीमेट का मतलब हो जाएगा मटेरियल जो है अपना फाइनल जितना वो लोड ले सकता है या फाइनल जो वो स्ट्रेस ले सकता है उस वैल्यू तक पहुंच गया है। इसके ऊपर अगर आप जाओगे तो मटेरियल क्या कर देगा, फेल कर देगा। मतलब आप बोल सकते हो कि प्लास्टिक स्टेज मतलब यील्ड स्ट्रेस से लेके अल्टीमेट स्ट्रेस मतलब जो फाइनल स्टेज है उसके बीच में जो है काफ़ी गैप है आपका, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम आगे अपना अप्लाई करेंगे मेथड में, ठीक है। इसको ज़्यादा रटा मत मारना, सिर्फ समझना कि ये क्या पॉइंट था। अब देखो आपका शुरू होता है working stress method, ठीक है। अब इसको सारे के सारे ध्यान से समझना। ये मैंने एक आपका कोई सिंपली सपोर्टेड बीम ले लिया, ठीक है। ये जो ऊपर वाला पार्ट हो जाएगा आपका न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर जो पार्ट हो जाता है वो उसको क्या बोल देते हो आप, कंप्रेशन जोन, और जो नीचे वाला पार्ट होता है उसको क्या बोल देते हो आप, आपका टेंशन जोन, ठीक है। और ये रेड वाली जो है ये क्या पड़ी हुई है आपकी, ये जो रेड है ये क्या होगी आपकी रिइंफोर्समेंट, ठीक है। इतना सिर्फ आप समझ लेना, ये आपकी क्या होगी, रिइंफोर्समेंट, ठीक है। इतना पॉइंट आपको समझ आ गया। अब देखो, अब मैंने क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आपका जो लोड है P, ठीक है, इसको इंक्रीज कर रहा हूँ। जब मैं आपके लोड को इंक्रीज करूँगा तो जो मेरे टेंशन वाली साइड जो स्ट्रेस होंगे वो भी इंक्रीज करेंगे, ठीक है, और जो मेरे कंप्रेशन वाली साइड जो स्ट्रेस होंगे वो भी क्या होंगे, इंक्रीज होंगे, ठीक है। और एक पॉइंट ऐसा होगा कि जब आप लोड इंक्रीज कर रहे हो तो आप अपने यील्ड स्ट्रेस तक पहुंच जाओगे, ऊपर भी पहुंच जाओगे और नीचे भी पहुंच जाओगे, ठीक है। तो यील्ड स्ट्रेस पे जब आप पहुंच गए ठीक है। तो इस पॉइंट को आप क्या बोल दोगे, आपका यील्ड पॉइंट, ठीक है। और ये जो working stress method है ये इसी के ऊपर बेस करता है। वो क्या बोलता है कि जब लोड इंक्रीज करने पे आप जब आपके यील्ड स्ट्रेस तक पहुंचोगे तो आप उसी के ऊपर डिज़ाइन करोगे, ठीक है। तो समझो अब आप जैसे यील्ड स्ट्रेस के ऊपर पहुंचे तो आपका मटेरियल क्या होगा, ऐसे डिफ्लेक्शन शो करना शुरू करेगा और एक टाइम और आएगा कि जब आप इस लोड को इंक्रीज करते जाओगे तो ये मटेरियल क्या होगा, टूट जाएगा, ठीक है। तो इसको टूटने से बचाने के लिए आपके पास दो तरीके हैं, आपके पास टू वेज हैं इस मटेरियल को सेव करने के लिए। और वो दो तरीके क्या होंगे, या तो ये जो आप लोड अप्लाई कर रहे हो, ये जो आपका जो P है इसको डिक्रीज कर दो, और दूसरा तरीका क्या होगा कि ये जो आपके ऊपर स्ट्रेस आ रहे हैं, ठीक है, ये जो स्ट्रेस जनरेट हो रहे हैं, चाहे वो टेंशन साइड में है चाहे वो कंप्रेशन साइड में है, उनको लिमिट कर दो, ठीक है। यही दो तरीके हैं आपके पास, या तो लोड को डिक्रीज कर दो या तो स्ट्रेसेस को लिमिट कर दो। तो जब आप अपने स्ट्रेसेस को लिमिट कर दो, ठीक है, जब आप अपने स्ट्रेसेस को लिमिट करते हो तो उस मेथड को हम क्या बोल देंगे, आपका working stress method, ठीक है। जब आप अपने स्ट्रेसेस को लिमिट करोगे तो उसको क्या बोल दोगे, working stress method. अब यहाँ पे आप पूछोगे कि लिमिट करने का मतलब क्या होता है, ठीक है, स्ट्रेस को लिमिट करने का मतलब क्या हुआ। सपोज जब आपने यहाँ पे डिफ्लेक्शन शुरू हुई आपकी, सबसे पहले हम बात करते हैं टेंशन जोन की, तो कुछ स्ट्रेसेस जनरेट हुए, ठीक है। तो स्ट्रेसेस को मैंने मान लिया एफ वाई, इसकी वैल्यू सपोज मैंने ले ली हंड्रेड न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अब आप क्या बोल रहे हो कि अगर जो स्ट्रक्चर आप डिज़ाइन करोगे वो सिर्फ इन स्ट्रेसेस के लिए डिज़ाइन करोगे, ये हो गया आपके स्ट्रेस को लिमिट करना, ठीक है। यही चीज़ होती थी। वैसे ही मुझे बताओ, अब आप स्ट्रेसेस के ऊपर अप्लाई कर रहे हो तो इसकी परमिसिबल सिग्मा एस टी की वैल्यू निकालते थे कि परमिसिबल स्ट्रेस कितना लोगे, तो आप क्या करते थे, हंड्रेड जो भी आपकी एफ वाई की वैल्यू है डिवाइड किससे कर देते थे, फैक्टर ऑफ सेफ्टी से, ठीक है। तो इसके ऊपर अब आप अपने डिज़ाइन करते थे, ठीक है। तो ये जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी जब आप डिवाइड करोगे तो सपोज ये वैल्यू क्या होगी, रिड्यूस होके आ जाएगी, जो भी आपकी ये वैल्यू एक्स निकल के आई उसके ऊपर आप अपने स्ट्रक्चर को डिज़ाइन कर दोगे, ठीक है। तो ये जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी है ये आप स्टील के लिए कितना लेते थे, ये आप सबको पता है वन पॉइंट वन फाइव लेते थे, ठीक है। तो इस फैक्टर ऑफ सेफ्टी के लिए और इस permissible sigma S T value के लिए आपने जो है डिज़ाइन कर दिया और इस चीज़ को क्या बोल दिया आपने, स्ट्रेस को लिमिट कर दिया। और अभी किस साइड की है, टेंशन वाली साइड की है। वैसे ही अगर मैं बोलूँ कंप्रेशन वाली साइड स्ट्रेस को लिमिट करो तो सपोज मैंने बोला कंक्रीट एफ सी के की वैल्यू वो कितना ले सकता है, ट्वेंटी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है, इतना ले सकता है, या एम पी ए ले लो, ठीक है। अब इसको लिमिट करोगे तो कैसे निकाल सकते हो, सिग्मा सी बी सी कैसे करते थे, ट्वेंटी डिवाइडेड बाय इसका फैक्टर ऑफ सेफ्टी। तो ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी कंक्रीट के लिए कितना होता है, वन पॉइंट फाइव। तो आपने क्या किया, इन शॉर्ट अगर आप बात करो तो आपने टेंशन वाली साइड भी स्ट्रेस को लिमिट कर दिया हुआ है और कंप्रेशन वाली साइड भी स्ट्रेस को लिमिट कर दिया है। इन शॉर्ट आपने क्या बोला कि सपोज मैंने हंड्रेड न्यूटन पर एम एम स्क्वायर ही है जो स्ट्रेस मेरा, मैं अप्लाई करूंगा और इसके ऊपर जो है मैं अपना डिज़ाइन करूंगा, ठीक है। ये आपने स्ट्रेस लिमिट कर दिया और इसके बाद आपने क्या बोला कि ये जो हंड्रेड न्यूटन पर एम एम स्क्वायर है इसके ऊपर मैं फैक्टर ऑफ सेफ्टी अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। फैक्टर ऑफ सेफ्टी अप्लाई कैसे कर दिया आपने, देखो जैसे आपने ये हंड्रेड न्यूटन पर एम एम स्क्वायर दिया हुआ था, ठीक है। अब आपने फैक्टर ऑफ सेफ्टी अप्लाई किया, कैसे किया, hundred divided by one point one five, ये वैल्यू कुछ डिक्रीज होके आ जाएगी। सपोज मैं बोलता हूँ ये वैल्यू जो है आपकी निकल के आई ninety two newton पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। अब हंड्रेड और नाइन्टी टू के बीच में जो गैप है ये आपने क्या ले लिया, सेफ्टी फैक्टर कंसीडर कर लिया, ठीक है। सेफ्टी कंसीडर कर ली कि कुछ अगर आपकी वर्कमैनशिप में प्रॉब्लम हो जाए तो ये काउंटरएक्ट कर ले, ठीक है। तो ये मेथड आपको मैं उम्मीद करता हूँ समझ आ गया कि जब आप स्ट्रेसेस को लिमिट कर दोगे तो उसको क्या बोल दोगे आप, working stress method, ठीक है। सिर्फ ये चीज़ याद रखनी है। अब working stress method में क्या होता है, सिर्फ सर्विसिबिलिटी पे ध्यान दिया जाता है, मतलब आपका स्ट्रक्चर जो है लॉन्ग टाइम तक चले। देखो अब सर्विसिबिलिटी पे कैसे ध्यान दिया, यहाँ से आप समझ सकते हो। मैंने आपको क्या बोला, working stress method कहाँ है, सिर्फ यील्ड पॉइंट के ऊपर डिज़ाइन कर रहे हैं, पर जो एक्चुअली में जो आपका स्ट्रक्चर है वो कहाँ तक ले सकता है, अल्टीमेट स्ट्रेंथ तक लोड ले सकता है। तो इन दोनों के बीच का जो स्ट्रेसेस हैं वो क्या हो गया, वेस्ट हो गया ना। तो इतना मटेरियल आपका क्या हो रहा है, उसकी स्ट्रेंथ जो है वो वेस्ट हो रही है। और इसीलिए जो working stress method है वो सिर्फ और सिर्फ आपका किसके लिए हो जाएगा, सर्विसिबिलिटी को ध्यान रखने के लिए, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे देखो थोड़े पॉइंट्स यहाँ पे लिख दिए हुए हैं, working stress method considered yield point, और वैसे ही ये सारी चीज़ आपकी लिख दी है। वैसे ही आपका क्या हुआ कि जैसे ही पता चला सबको कि जो आपका working stress method है उसमें बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि वो सिर्फ यील्ड पॉइंट तक ले रहा है, अल्टीमेट पॉइंट तक नहीं ले रहा, तो एक नया मेथड इंट्रोड्यूस्ड हुआ जिसको हम बोल देते हैं आपका अल्टीमेट लोड मेथड। अब ये अल्टीमेट लोड मेथड में क्या था, ठीक है। अब इसने क्या किया, स्ट्रेंथ के ऊपर ध्यान किया, ठीक है। स्ट्रेंथ के ऊपर इसने ध्यान कैसे किया, अब इसने जब डिज़ाइन करना शुरू किया तो अल्टीमेट स्ट्रेंथ को कंसीडर किया, ठीक है, मतलब अल्टीमेट पॉइंट को कंसीडर किया, उसने यील्ड पॉइंट को कंसीडर नहीं किया। तो इस मेथड का नाम दे दिया गया अल्टीमेट लोड मेथड, ठीक है। पिछले वाले का क्या था, working stress method. अब मैंने आपको पीछे बताया था, आपको टू वेज होते हैं आपके स्ट्रक्चर को सेव करने के। एक क्या होता है, या तो आप लोड को डिक्रीज कर दो, ठीक है, या तो आप स्ट्रेस को लिमिट कर दो। अगर आप स्ट्रेस को लिमिट करते हो तो वो क्या था, working stress method, और अगर आप लोड के साथ कुछ करते हो तो वो क्या हो जाएगा आपका अल्टीमेट लोड मेथड, ठीक है। अब इसको समझते हैं अल्टीमेट लोड मेथड को क्या है, आपने करना क्या अल्टीमेट लोड मेथड में। अब अल्टीमेट लोड मेथड में आपने इस P के लिए डिज़ाइन करना है, मतलब इस लोड के लिए डिज़ाइन करना है। और आप कैसे डिज़ाइन करोगे, आपकी जो भी ये लोड की वैल्यू है P, सपोज ये आ रही है, ये सपोज आ रही है हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड न्यूटन, कुछ भी जो भी वैल्यू आ रही है, अब इसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे फैक्टर ऑफ सेफ्टी से। आपका जो स्ट्रक्चर है उसके ऊपर लोड जो आएगा या जिसके लिए आप डिज़ाइन करने वाले हो या जितना स्ट्रक्चर मतलब उस पर लोड आएगा वो कितना है हंड्रेड, पर आप डिज़ाइन कितने के लिए करोगे उसको कुछ एक्स्ट्रा के लिए डिज़ाइन कर दोगे, इस हंड्रेड को मल्टीप्लाई कर दोगे फैक्टर ऑफ सेफ्टी से। तो इस मेथड को बोलते हैं आपका अल्टीमेट लोड मेथड, जो आपकी क्या कर रहा है, स्ट्रेंथ को कंसीडर कर रहा है, ना कि सर्विसिबिलिटी को, ठीक है। और अल्टीमेट लोड मेथड में आप कर क्या रहे हो, लोड में फैक्टर ऑफ सेफ्टी को अप्लाई कर रहे हो, और वर्किंग स्ट्रेस में क्या कर रहे थे आप, स्ट्रेस में फैक्टर ऑफ सेफ्टी को अप्लाई कर रहे थे, ठीक है। ये चीज़ समझ आई आपको, ठीक है। अब क्या हुआ कि इसकी भी कुछ ड्रॉबैक्स थे अल्टीमेट लोड मेथड के, तो ये जल्दी ही रिमूव हो गया, ठीक है, क्योंकि ये स्ट्रेंथ को कंसीडर कर रहा है, सर्विसिबिलिटी को कंसीडर नहीं कर रहा, और working stress method जो है वो सर्विसिबिलिटी को कंसीडर कर रहा है, स्ट्रेंथ को कंसीडर नहीं कर रहा, और इसीलिए इनको रिप्लेस किया आज के नए मेथड ने, जिसको हम जानते हैं limit state method के नाम से, ठीक है। अब limit state method ने क्या किया, जैसे कि working stress method में वो क्या कर रहा था, स्ट्रेस को लिमिट कर रहा था, और फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या कर रहे थे हम, स्ट्रेस की वैल्यू रिड्यूस कर रहे थे, डिवाइड में फैक्टर ऑफ सेफ्टी को अप्लाई कर रहे थे। अल्टीमेट लोड मेथड में क्या किया, वो लोड को इंक्रीज करके चल रहा है, जबकि लोड कम आना है और वो इंक्रीज लेके चल रहा है, उसने मल्टीप्लाई कर लिया फैक्टर ऑफ सेफ्टी से। Working stress method जो है वो सिर्फ और सिर्फ सर्विसिबिलिटी पे ध्यान दे रहा था, अल्टीमेट लोड मेथड जो है ये किस पे ध्यान दे रहा था, स्ट्रेंथ के ऊपर। और इन दोनों को जब आपने कंबाइन कर दिया, जब आपने working stress method को और अल्टीमेट लोड मेथड को कंबाइन कर दिया, तब आपके पास निकल के आया अल्टीमेट, ठीक है, या जिसको आप सिंपली भाषा में जानते हो limit state method. अब आप इस मेथड में करोगे क्या, सिंपली अब आपको याद हो, आपको याद होगा जब limit state में डिजाइन करते थे, जो स्ट्रेस की वैल्यू होती थी उसको लिमिट करते थे, उसके फैक्टर ऑफ सेफ्टी रिस्पेक्टिव जो होता था, वैसे ही जो लोड होता था उसको उसके respective load factor of safety से मल्टीप्लाई कर देते थे। तो ये आपकी स्ट्रेस की लिमिट हो जाती थी और ये आपके लोड की लिमिट हो जाती थी जिसके लिए आप डिज़ाइन करते थे। तो इस मेथड को बोलते थे हम limit state method, ठीक है। अब आपको कमेंट में देखो, अब यहाँ पे स्ट्रेस फैक्टर ऑफ सेफ्टी की वैल्यू तो मैंने आपको बता दी हुई है, ठीक है। limit state method के लिए क्या लेते हैं, स्टील के लिए क्या लेते थे 1.15 और कंक्रीट के लिए कितने लेते थे 1.5। अब मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना कि स्टील के लिए कम क्यों लेते हैं वैल्यू और कंक्रीट के लिए ज़्यादा क्यों लेते हैं। एक क्वेश्चन ये है, और दूसरा क्वेश्चन ये मुझे बताना कि जो लोड फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, जो लोड फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है उसकी क्या क्या वैल्यूज़ होती हैं, वो हम क्या लेते हैं, ठीक है। तो उसी को थोड़ा सा और आगे अंडरस्टैंड करने के लिए ये पॉइंट भी देख लो आप। आपको याद है जब आप limit state method पढ़ते हो तो उसको दो हिस्सों में बांट देते थे, लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स और लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी। मतलब जब आपका लोड आ रहा है तो सर्विसिबिलिटी के दौरान जो रहेगा टाइम उसको क्या बोल दोगे, लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी। और जब कोलैप्स हो जाए, जब टूट जाए तो उसको क्या बोलते थे, लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स। तो कोलैप्स में किस किस को डिज़ाइन करते थे आप, शेयर को, फ्लेक्सचर को, कंप्रेशन को, बॉन्ड को, इन सारी चीज़ें को। सर्विसिबिलिटी में किसको करते थे, सर्विस के दौरान क्या क्या आ सकते हैं, क्रैक्स आ सकते हैं, डिफ्लेक्शन आ सकती हैं, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और लोड फैक्टर ऑफ सेफ्टी भी आपको लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स के लिए अलग मिलेगा और सर्विसिबिलिटी के लिए अलग मिलेगा, और इसको आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में डालोगे, ठीक है। तो ये कंसेप्ट है भाई आपके limit state method का और working stress method का, ठीक है। अब ये डिफरेंस देख लो। अब ये जो पेपर में आप जो पूछ सकता है वो ये है, कुछ आपके पॉइंट्स जो इंग्लिश के फॉर्म में है, इसको अब आपने पिछला अगर समझ आ गया तो दो मिनट में समझ आ जाएगा। पहला पॉइंट देखो, based on linear elastic theory where stress strain relationship is linear, ठीक है। उसने क्या लीनियर लेके चला हुआ है दोनों पे, कंप्रेशन साइड में भी आपका आ रहा था, टेंशन साइड में भी आ रहा था, और स्ट्रेस स्ट्रेन क्या है आपका लीनियर लिया हुआ है ना। यील्ड कहाँ तक डिज़ाइन करता है वो, यील्ड पॉइंट तक ही करता है, इसीलिए क्या है लीनियर। limit state method क्या है, नॉन लीनियर है, क्यों के लिए वो यील्डिंग ऑफ स्टील और कंक्रीट दोनों को अलाउड कर रहा है। कहाँ तक करता है ये, अल्टीमेट तक, ठीक है, अल्टीमेट स्ट्रेस तक ये जाने देता है। दूसरा देखो, balance section is define on the basis of this, ठीक है। बैलेंस सेक्शन को हम डिफाइन करते हैं किसके बेसिस के ऊपर, स्ट्रेस के बेसिस के ऊपर, और यहाँ पे डिज़ाइन करते हैं हम स्ट्रेन के बेसिस के ऊपर, ठीक है। तीसरा, factor of safety is consider only on material stress to limit stress within linear store. आप जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी अप्लाई करते हो वो किसमें करते हो, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेसेस के ऊपर, ठीक है, लोड के ऊपर तो नहीं करते ना। वैसे ही limit state method में किसके ऊपर करते हो, स्ट्रेसेस के ऊपर तो करते ही हो, डिवाइड करते हो, और लोड के ऊपर भी करते हो मल्टीप्लाई करके, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। और लास्ट पॉइंट यहाँ पे देखो, over reinforce section is not preferred, और इसका क्या है, over reinforce section is prohibited. Prohibited का मतलब क्या है, हमने ओवर रेनफोर्स सेक्शन लेनी ही नहीं है। इसमें क्या है, प्रेफर्ड नहीं है, पर अगर किसी वजह से लेनी पड़ जाए तो आप ले सकते हो। इसीलिए जब आप limit state method पढ़ते थे, जब भी आपकी सेक्शन ओवर रेनफोर्स्ड आती थी तो आप उसको डिज़ाइन नहीं करते थे, ठीक है। तो ये था डिफरेंस आपका working stress method का और limit state method का, ठीक है। बाकी जो डिज़ाइन है वो तो पूरी जो वैल्यू है वो जो हम RCC पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे, ठीक है। तो गाइज फिर से सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि हमारे को पता भी चल सके कि कितने लोग लाइक कर रहे हैं, हम बेटर कर सकें और इन वीडियोस को। तो आज के लिए इतना ही। तो जो भी आपको नेक्स्ट जो वीडियो चाहिए जिस टॉपिक पे, वो प्लीज़ कमेंट कर दो, हम आपको नेक्स्ट वीडियो जो है वो प्रोवाइड कर देंगे। तो आज के लिए thank you. तो कल मिल।